मेहनत और लगन से हम कोई भी मुकाम जो है हासिल कर सकते हैं। ऐसा काम आज बुलढाणा ज़िले के चांडोल इस ग्रामीण क्षेत्र के वैभव द्रावणे इस छात्र ने कर दिखाया है। इस छात्र का जो नीट की जो एग्ज़ाम है वो देने से पहले इसका जो कॉलेज है उस कॉलेज को भी बहुत सा जो श्रेय है जाता है। शिवशाही युनिव्हर्सल ज्युनियर कॉलेज में ये छात्र ने अपनी तैयारी की है और उसे जो है 512 मार्क्स नीट के एग्ज़ाम में यहाँ पर मिले हैं। आइए सीधा बात करते हैं उनसे जानते हैं किस तरह का सफ़र जो है इसका रहा है। तो अपना नाम बताइए और किस तरह का सफ़र आपका जो है वो रहा है।
मेरा नाम वैभव फुल सिंह द्राव्हणे। मैं जब फर्स्ट से फोर्थ स्टैंडर्ड तक मैंने यहाँ पे जो मराठी स्कूल है वो इसी में पढ़ाई की, प्राथमिक स्कूल वहाँ से। उसके बाद मुझे पाप पिताजी की डेथ हो गई। उसके बाद मुझे मम्मी जी ने बहुत सारी मेहनत करके ये सिलाई काम वगैरह करके मशीन के भरोसे पे मुझे मिलिट्री स्कूल में एडमिशन दिलाया। वहाँ पे फ़ीस वगैरह तो बहुत थी, लेकिन फिर भी मेरे पेरेंट्स ने होप नहीं छोड़े एंड मुझे पूरी मेहनत, उन्होंने मेहनत करके मुझे आगे मोटिवेट किया कि तुझे कुछ ना कुछ लाइफ में हासिल करना है। तो मैंने वहाँ से फिफ्थ स्टैंडर्ड में मुझे तो कुछ मराठी मराठी से जाके इंग्लिश में शिफ्ट हुआ था, फुल इंग्लिश में, तो मुझे कुछ आता नहीं था, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत मेहनत करके मैंने उसके बाद इम्प्रोवाइज़ किया, स्टडी की अच्छे से एंड फिर टेंथ नाइन टेंथ तक मैंने बहुत अच्छे से कवर अप कर लिया, इंग्लिश वगैरह सब कुछ अच्छे से हुआ। फिर टेंथ में मेरा स्कोर आने के पहले ही पेरेंट मम्मी जी को लगता था कि स्कोर आने से पहले ही इन्होंने डिसाइड किया था कि ये कुछ ना कुछ करना चाहिए इसने, और उन्होंने स्कोर मेरा टेंथ का रिज़ल्ट आने के पहले ही मुझे एडमिशन दिला दिए थे। टेंथ का रिज़ल्ट आया, उसके बाद भी मार्क्स अच्छे थे, तो फिर उन्होंने कंटिन्यू किया मेरे कोचिंग को। मैं टेंथ होने के बाद फिर मैंने अकोला में कोचिंग सेफ हैंड्स में कोचिंग ली। वहाँ पे मैं कोचिंग को तो गया, लेकिन वहाँ पे ऐसा था कि पेरेंट्स वहाँ पे नहीं आ सकते थे, क्योंकि घर की जो सिचुएशन है, मतलब जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो हालांकि मतलब बहुत अच्छी नहीं है, तो उसकी वजह से मेरे पेरेंट्स वहाँ पे मेरे सपोर्ट के लिए नहीं थे। मैं अकेला वहाँ पे रूम पे रहता था, लेकिन वहाँ पे जो सिचुएशन थी कि बस मुझे अकेला था, तो वहाँ पे मतलब सपोर्ट में कोई नहीं था। वहाँ की कोचिंग भी ऐसी थी कि वहाँ उनका बस टीचिंग का मतलब था, टीचिंग से मतलब वो रखते थे, सपोर्ट वगैरह रिज़ल्ट का आप उनको कुछ लेना देना थे, वो बस टीचिंग करेंगे, उनका काम ख़त्म, उनका ऐसा था। फिर वहाँ पे मैंने थोड़ा बहुत फिर भी स्टडी की, अच्छे से किया, अच्छा मार्क्स भी आते थे, बट लास्ट में जब मैंने फर्स्ट अटेम्प्ट दिया था नीट का 2019 में, तब मुझे बहुत कम स्कोर आया।
टू फोर्टी फोर सिर्फ इतना बहुत कम था। तो मैंने तो होप छोड़ दिए थे कि नहीं अब नहीं हो सकता, नीट अपन कर ही नहीं सकते।
जी।
फिर भी मम्मी जी ने पूरी फिर भी मुझे मोटिवेट करते रहे हमेशा कि नहीं तुझे कुछ ना कुछ करना है, कुछ तू हासिल कर, क्योंकि पिताजी की डेथ हो गई तो मम्मी जी ने ही सब कुछ किया था, तो उनके लिए कुछ ना कुछ मुझे भी करना था। एंड उन्होंने फिर और मोटिवेट किया एंड फिर उसके बाद बहुत मतलब बहुत अच्छी लाइफ में मतलब क्या बोल सकते हो उसको, एक देव रूप, हाँ एक टर्निंग पॉइंट आया जब मुझे शिवसाई के बारे में एंड लहाने सर के बारे में पता चला।
टर्निंग टर्निंग पॉइंट। जी।
वो मेरे मामा जी ये जो मुझे मतलब बचपन से सपोर्ट करते आए बुलढाणा से, तो उन्होंने मुझे बचपन से सपोर्ट करते आए, तो उन्होंने मुझे शिवसाई के बारे में बताया था। फिर हम एक, एक दिन गए सर से मिले, तो मम्मी जी ने तो पहले ही मतलब बोल दिया था सर को, सर हमारी कंडीशन इतनी अच्छी नहीं है, हम इसको बाहर और पढ़ाई के लिए बाहर नहीं भेज सकते, तो इसको कम से कम खर्चे में इसको रिपीट करवाना है एंड हमें इससे कुछ ना कुछ रिज़ल्ट चाहिए, तो आपको इसको ये करना है, घर मतलब इसको इसकी लाइफ को एक शेप देना है कि आप इसको कुछ ना कुछ ये करो, अच्छे से बनाओ, ये कुछ ना कुछ कर सके लाइफ में, बस इतना इनको बोला।
जी जी। बनाना।
एंड इनको बोला था आप जो भी कर सकते हो, मतलब आप जो करो वो हमें मंजूर है, लेकिन इससे रिजल्ट लाना है एंड इसकी लाइफ को आपको अच्छे से ये करना है, सेट करके देना है। तो फिर उसके बाद तो लहाने सर थे ही वहाँ पे सपोर्ट के लिए हमेशा से। बाकी कोचिंग, बाकी कोचिंग के जैसा नहीं था कि हम टीचिंग करेंगे, यहाँ पे अलग पॉइंट ये था कि यहाँ का सपोर्टिंग स्टाफ जो है वो बहुत अच्छा था एंड सपोर्टिंग स्टाफ होने की वजह से टीचिंग तो टीचिंग में तो कोई फ़र्क नहीं होता। यहाँ की टीचिंग मुझे अकोला की टीचिंग से भी बेस्ट लगी, इसमें कोई गलत बात नहीं। एंड यहाँ पे और एक बात अच्छी थी कि यहाँ पे सपोर्टिंग स्टाफ अच्छा था एंड जो यहाँ पे बाकी टीचिंग भी थे सपोर्टिंग स्टाफ एंड जो ये थे क्लब, बाकी जो सपोर्टिंग में ये थे मतलब एग्ज़ाम कंडक्टर वगैरह, ये भी बहुत अच्छे से थे, चेकिंग वगैरह भी बहुत अच्छे से होती थी। तो एग्ज़ाम्स भी इन्होंने टाइम, टाइम टू टाइम लिए, तो उसकी वजह से हमारी प्रैक्टिस भी हुई, मेहनत भी इन्होंने करवाई। एंड हम अगर कहाँ पे गलत हो रहे तो सर हमको बोलते थे कि बेटा तू इधर गलत हो रहा है, उन्होंने मुझे मारा डांटा, लेकिन उसका कुछ ये नहीं, क्योंकि इन्होंने मेरी लाइफ अच्छे से बना के दी। क्योंकि अभी जो मैंने हासिल किया ये बस लहाने सर की मेहनत एंड इनका जो शिवसाई का पूरा सर्कल है, इन्होंने पूरी मेहनत ली है मेरे लिए। एंड इसका जो मेरा जो भी मैंने आज हासिल किया है इस साल 2020 के रिजल्ट में नीट की, तो इसमें आधे से ज़्यादा हिस्सा मेरी मेहनत से ज़्यादा हिस्सा उनके सपोर्टिंग को जाता है। उन्होंने मुझे बहुत अच्छे से सपोर्ट किया एंड मेरी लाइफ को एक अच्छे से सेट करके दिए, तो पूरा श्रेय शिवसाई को जाता है।
जी जी। अ, जिस जिस तरह से मॉरल सपोर्ट जो कॉलेज ने वहाँ पर दिया है या फिर वहाँ के स्टाफ ने दिया है, पारिवारिक तौर पर किसका सपोर्ट कहाँ पर रहा?
पारिवारिक तौर पर तो मम्मी जी का सपोर्ट तो जैसे मैंने बोला बचपन से ही था एंड उसके बाद तो मामा जी थे। मामा जी ने मतलब बहुत सपोर्ट किया। फाइनेंशियली तो वो कम कर पाते थे, लेकिन उन्हें बाकी जो था पारिवारिक तौर पे या फिर उनसे जो भी हो सकता है, जो भी कुछ हेल्प कर सकते थे, बाकी उन्होंने पूरा मुझे अच्छे से हेल्प किए। एंड इस साल में भी मतलब उनका बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन रहा, जितना शिवसाई का है उतना ही उनका भी है, सब मतलब सब कुछ रह जाता है मेरे इस सक्सेस का।
जी। वैभव की माताजी हमारे साथ है, जिन्होंने बड़ी संघर्ष के साथ ये वैभव को यहाँ तक पहुँचाने के लिए बहुत से ऐसे हाथ हैं जो इसके कामयाबी में लगे हुए हैं। उनकी माताजी है, उनसे हम कुछ पूछना चाहेंगे। माताजी बताइए कि किस तरह से इसको सपोर्ट किया गया और किस तरह से आपको क्या लगता था कि यह क्या कुछ कर पाएगा?
मराठी में बोले चलो।
ये वैभव कैसा था कि जैसे उसके पापा थे ना, वो कुछ जैसे हमारे घर की खेती बाड़ी है, पर जैसे इतनी कंडीशन अच्छी नहीं थी, तो मेरे को ऐसा लगता था कि भाई जैसे अचानक ऐसा हो जाने से कि वैभव को ये दिन नहीं देखना पड़े कि जैसे मैं को इतना ये कुछ खर्चे पानी को तरसना पड़ता है, इतना मेरे बेटे को ऐसे ये दिन नहीं देखना ही पड़ेंगे करके मैंने ये सिलाई काम ये करके जैसे घर के जैसे जितना हमसे होता था उतना हम उसको मेरी बेटी मैं देते थे, पर कभी कभी हमारा मिलने जाना नहीं होता था।
सिलाई काम शुरू करके मुझे हेल्प किए।
ऐसे में वैभव ने भी खूब ये करके लिए। बाद में फिर उसको ये अकोले को जैसे डाले थे ना, तो वह कुछ इतने ये नहीं आए, फिर हाँ मार्क्स नहीं आए।
मार्क्स नहीं आए।
फिर मेरे भाई है तो भाई ने भी अच्छी मदद की। फिर जैसे शिवशाही के बोले मेरे भाई ने, फिर जो अपने लाने सर है शिवशाही क्लास के, तो फिर वहाँ पर अच्छा ये हुआ। और अब ये साल को जो भी है कुछ है तो ये लाने सर समझो हमको भगवान रूप मिले और उन्होंने हमारे लिए जो करे वो बहुत ही जैसे अपनी एक सगी बहन के बेटे को जैसे ये करते वैसे उन्होंने इस वैभव को घड़ा के लाए।
जी जी, जिस तरह से बहुत से हाथ इस कामयाबी में यहाँ पर नज़र आते हैं, तो लहाने सर जो है इस यूनिवर्सल जूनियर कॉलेज जो शिवशाही है इसके संस्थापक है, उन उनसे भी हम बात करेंगे और उनसे भी जानेंगे कि किस तरह का वैभव वैभव का जो सफ़र है वो रहा है और किस तरह से इसमें उनका योगदान है।
दहावीनंतर अनेक मुलांना मेडिकल इंजिनिअरिंग जाण्याकडे त्यांची त्यांचा कल असतो. त्यासाठी नीट आणि जे डबल ईसारख्या महत्त्वाच्या परीक्षा द्याव्या लागतात. आणि खरं म्हणजे बुलढाण्यामध्ये या परीक्षेची तयारी करण्यासाठी एक योग्य असं दालन नव्हतं. त्यामुळं या बुलढाण्यातले बरेच विद्यार्थी लातूर, कोटा, अकोला, अमरावती अशा ठिकाणी जात होते. आणि त्यामध्ये माझी मुलगी मी सुद्धा माझ्या मुलीला लातूरला शिकवलं आणि त्यात मला लक्षात आलं की बाहेर जाताना किती त्रास होतो, किती कुटुंबाचीसुद्धा किती वाताहत होते आणि पैसाही अत्यंत खूप मोठ्या प्रमाणात खर्च होतो. आणि ज्या लोकांजवळ पैसा नाही ते विद्यार्थी मात्र त्या ठिकाणी जाऊ शकत नाही आणि त्यांच्याकडे टॅलेंट असूनसुद्धा त्यांच्या बुद्धिमत्तेचा काही फायदा होत नाही हे माझ्या लक्षात आलं. आणि म्हणून या आपल्या बुलढाण्यासारख्या शहरामध्ये सुद्धा आजूबाजूच्या खेड्यापाड्यातील मुलं इथे शिकले पाहिजे या उद्देशानं गेल्या चार वर्षापूर्वी मी नीट आणि जे डबल ईची तयारी करण्यासाठी दिल्ली, कोटा, हैदराबाद या ठिकाणाहून अत्यंत चांगले नॅशनल फॅकल्टी, चांगले प्राध्यापक या ठिकाणी उपलब्ध केले आहेत आणि त्याचा एक चांगला प्रतिसाद मला या दोन तीन वर्षामध्ये मिळायला लागला आहे. मागच्या वर्षी आमची दुसरी बॅच बाहेर पडली. दुसऱ्या बॅचमधून पाच विद्यार्थी एम बी बी एसला गेलेत. B M S, B D S याचा विचार केला तर जवळपास अठरा विद्यार्थी मेडिकल साईडला मागच्या वर्षी लागलेत. यावर्षी आमचा जे डबल ईचा निकाल तर इतका चांगल्या पद्धतीने लागला की एक ग्रामीण भागातला विकास उगले नावाचा मुलगा, त्याला नव्याण्णव पॉईंट ब्याऐंशी त्याला पर्सेंटाईल त्याला मिळालं. ऑल इंडियामध्ये त्याचा तीनशे तेवीस त्याचा रँक आला. माझा स्वतःचा मुलगा याच कॉलेजमध्ये शिकला, त्यालाही जे डबल ईच्या मेन परीक्षेमध्ये सत्त्याण्णव पॉईंट वीस, सत्त्याण्णव पॉईंट सत्तर त्याला मार्क्स त्याला पर्सेंटाईल त्याला मिळालं. आणि आय आय टी त्या ॲडव्हान्समध्ये त्यांना पेपर दिला, ॲडव्हान्सची परीक्षाही तो पास झाला आणि आता आय आय टी खडगपूर या ठिकाणी त्याचं सिलेक्शन झालं. म्हणजे आज आमच्या या महाविद्यालयाचा एक मुलगा आय आय टी खडगपूर, दुसरा मुलगा एन आय टी नागपूर आणि तिसरा ट्रिपल आय टी अशा पद्धतीनं त्या मुलाचे जे डबल ईमध्ये सिलेक्शन झालं आहे. आणि आता नीटचा निकाल लागला, त्या नीटच्या निकालामध्ये पाचशे शहात्तर आमचा पहिला मुलगा आला, त्यानंतरचा पाचशे चाळीस, पाचशे तेहतीस, पाचशे सतरा अशा पद्धतीचे यावर्षीसुद्धा सात ते आठ मुलं आपले एम बी बी एसला निश्चितपणे त्यांची निवड होईल असं आम्हाला वाटतं. एक ग्रामीण भागातल्या मुलांना एक चांगल्या पद्धतीचं दालन आपण या ठिकाणी उभं केलं की या माझ्या कॉलेजमधून जे एम बी बी एस होणारे मुलं आहेत किंवा इकडे एन आय टी आय आय टीला जाणारे जे मुलं आहेत, हे मुलं जर आपण कॉलेज सुरू केलं नसतं तर निश्चितपणे ते जाऊ शकत नव्हते. कारण याचं कारण असं की ते बाहेर जाऊन कुठे शिकू शकत नव्हते, त्यांची तेवढी आर्थिक परिस्थिती नव्हती आणि त्यामुळे एक मनाला खूप मोठं समाधान आहे. एक चांगले कुटुंब, चांगले विद्यार्थी आता हे पुढे येत आहेत, गरीब कुटुंबातले विद्यार्थी पुढे येतात आणि त्यांना चांगलं शिक्षण मिळतं आणि त्यांच्या आयुष्याचं टर्निंग पॉईंट त्यांना इथे चांगलं करतातच, आयुष्य त्यांचं चांगलं यानंतर घडलं जाईल. त्यामुळं एक चांगलं समाधान मला हे कॉलेज सुरू करण्याचं आहे.
बुलढाण्यातले बरेचसे विद्यार्थी जे आहेत बाहेर गावी जातात, तर त्यांच्यासाठी काय इथं अपॉर्च्युनिटी आहे?
खरं म्हणजे आता जर आपण बुलढाण्यातल्या विद्यार्थ्यांचा विचार केला तर ज्यांच्याजवळ पैसा आहे असे नव्वद टक्के विद्यार्थी, गुणवत्ता आहे आणि पैसा आहे असे नव्वद टक्के विद्यार्थी कोटा असेल, पुणा असेल, लातूर असेल, नांदेड असेल या ठिकाणी जात आहेत. पण या सगळ्यांचा रिझल्ट जर आपण बघितला तर कुठेच पाच ते सात टक्क्यापेक्षा रिझल्ट कुठलाच काही मिळत नाही. विद्यार्थ्यांचा एका विद्यार्थ्यामागे पाच पाच सहा सहा लाख रुपये खर्च होत आहेत. आणि माझं तर सगळं म्हणणं असं आहे की माझ्या मुलानं ते सिद्ध करून दाखवलं की जर आपण जर अभ्यास केला तर आपण इथे राहूनही आपण चांगल्या पद्धतीनं मार्क्स मिळवू शकतो आणि आपलं ध्येय जे आहे ते आपण हासिल करू शकतो. म्हणून मला विद्यार्थ्यांना सांगायचं आहे की दिल्ली आपल्या कोटा, लातूर या ठिकाणी काही फॅक्टरी नाही आहे. शेवटी अभ्यास आपल्यालाच करावा लागतो आणि त्या पद्धतीचं गायडन्स या ठिकाणीसुद्धा मिळतं. तर त्यांनी तो थोडासा विचार करावा, पालकांनीसुद्धा विचार करावा. आज पालकांमध्ये सुद्धा एक फॅशन झाली आहे की कोट्याला टाकला की माझा मुलगा तिकडे एखादी फॅक्टरीच आहे का तिथून निघून येतो, आय आय टीच होऊन येतो, एम बी बी एसच होऊन येतो. असं काही नाही. लगन जर ठेवली, चांगला अभ्यास जर केला तर निश्चितपणे होतं. आणि अनेक विद्यार्थी आता मी बघितलं आहे, मागच्या वर्षी चिखलीची एक मुलगी कोट्याला गेली, तिथे मानसिक संतुलन तिचं व्यवस्थित राहिलं नाही, आत्महत्या केली. घराच्या बाहेर असल्यानंतर विद्यार्थ्यांच्या काय मानसिक त्रास आहे, त्यांना काय होतं आहे, त्यांच्या खाण्यापिण्याची व्यवस्था होती का नाही होत, त्यांना चांगल्या सवयी लागतात का नाही लागत, चांगले मित्र मैत्रिणी मिळतात का नाही मिळत, याबद्दल पालकांना सुद्धा शंका असते, पालकांच्या मनातसुद्धा धास्ती असते. आणि अशा एखाद्या थोड्याशा वाईट संगतीमुळं किंवा याच्यामुळं आयुष्य बरबाद होण्याची पण निश्चितपणे भीती असते. त्यामुळं इथे आता पालकांना एक चांगली संधी निर्माण झाली आहे, त्या संधीचा पालकांनी फायदा घ्यावा. आणि खरं म्हणजे आता घेऊनही राहिले. आता आता अनेक काही प्रमाणात मुलांचा ओढा जो आहे तिकडचं जाण्याचा कमी झाला आहे. लोक आता विचार करायला लागले की नाही, जर इथे पण रिझल्ट मिळतो आहे तर मग आपण आता कशाला जायचं आहे, आणि भविष्यात याच्याप्रमाणे होईलच.